हलो स्टूडेंट्स गुड इवनिंग तो आल अफ यू आप जुड चुके हैं हमारे चैनल से और आज मॉलिक्टिलर बैसिस ऑफ इनहेरिटेंस का फिफ्थ क्लास है तो मैं थोड़ा देर वेट कर लेता हूँ कि कुछ लोग और आकर के जुड जाएंगे जो भी अभी तक जुड नहीं पाए हैं वो जुड जाएंगे थोड़ा सा में वेट कर लेता हूँ और जो लोग अभी जुड चुके हैं वो इसे सेर कर दे ताकि जो अभी तक नहीं यहां जुड पाए हैं वो पहुँच जाएं ख protः आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं आप लोग को मैंने पिछले क्लास में भी बता दिया था कि आज हम फ्रैंकल और कॉन्डर्ट का एक्सपेर्मेंट पढ़ने वाले हैं gal ar और कॉन्रट का एक्सपेरिमेंट इसके पहले हमने ग्रिफित का प्रियोग और ग्रिफित के प्रियोग के बाद एवरे मेकलियोड और मेकार्टी का प्रियोग और हरसे और चेज का प्रियोग हम लोग पढ़ चुके थे आज हम लोग उसके आगे का प्रियोग पढ़ेंगे जिसका नाम है फ्रैंकल और कॉन्डट का प्रियोग थोड़ा दिर सिर्फ वेट कर लेते हैं जो लोग जूड़ चुके हैं comment box में या chat box में जरूर chat box में जरूर कुछ ना कुछ लिखकर हमें inform करें तो आज का प्रियोग काफी interesting है आज का प्रियोग में हम जानेंगे कि आरेने भी genetic material की तरह कारिक करता है और आरेने genetic material की तरह कैसे काम करता है यह हम लोग कि इस वीडियो में जानेंगे कि काफी आज बैक्ग्राउंड में हला हो रहा है तो आप लोग को साथ साउंड यह सुनाई पढ़ रहा होगा लेकिन कोई बात नहीं मेरे आवाज आप लोग के पास अच्छे तरीके से सुनाई पढ़ रहे होंगे मुझे अशा लगता है तो शुरू करा जाए क्लास को आज क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग फ्रैंकल और सींगर का प्रयोग यह तीन साइंटिस्ट का नाम है यह तीनों साइंटिस्ट फ्रैंकल कॉन्ड़ और शिंगर नहीं यह प्रयोग किया और इस प्रयोग से यह सिद्ध किया आर एंड़ जो होता है वो genetic material की तरह कारी करता है genetic material क्या होता है हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि DNA जो है वो क्या है एक परकार का genetic material है मतलब की अनवनसिक सुचनाओं को एक पीधी से दूसरे पीधी में ले जाने का अगर कोई काम कर रहा है तो वो DNA है यहां तक हम पढ़ चुके और यह किस प्रयोग से सिद्धुआ था इसके लिए दो प्रयोग था एक तो एवरी मैकलियोड और मैकार्टी का प्रयोग था और दूसरा जो प्रयोग हमने पढ़ा था हर्षे और चेज का प्रयोग हर्षे और चेज का प्रयोग हमने यही देखा कि DNA क्या है genetic material की तरह काम क कुछ वाइरस ऐसे होते हैं कुछ वाइरस ऐसे होते हैं जो की सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन और आरेने के बने होते हैं जिसे हम रेट्रो वाइरस करते हैं तो जो वाइरस आरेने और प्रोटीन का बना है मतलब कि जिसमें DNA है ही नहीं उसमें genetic material क्या होगा तो जिसमें DNA नहीं होता है उसका genetic material RNA होता है जिसमें DNA नहीं होता है उसका genetic material क्या है? RNA है तो ये RNA genetic material है इसको कैसे सिद्ध किया गया? ये Frankel, Conrad और Singer ने बताया था तो सुरू करते हैं प्रियोग क्या था? प्रियोग उसने क्या किया? कि इसके लिए TMB को चुना मैं color change कर लेता हूँ किसको चुना? TMB को चुना TMB क्या है? Tobicomodiac Virus ये TMB के कई strain होते हैं अलग-अलग प्रकार के strain होते हैं तो TMB का दो strain को चुना एक को कहा A strain और दूसरे को कहा strain B ये क्या हो गया? अलग-अलग strain हो गया ये क्या हो गया? अलग-अलग strain हो गया एक तो हो गया strain A और दूसरा हो गया strain B अब यहाँ पर क्या किया? कि उसने जो प्रयोग किया दोनों को ये किस चीज़ के बने होते हैं? इसमें दो material होते हैं एक है protein और दूसरा है RNA सेम इसमें भी किस चीज़ के बने होते हैं? एक तो protein के बने होंगे और दूसरा क्या चीज़ होगा इसमें? RNA होगा अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि जब हम इसके protein और RNA को अलग कर देती हैं ध्यान देजिएगा फर्स्ट प्रियोग में उसने क्या किया? पहले में क्या किया? कि estrogen A को लिया A को लेने के बाद इसके protein वाले part और RNA वाले हिस्से को अलग-अलग कर दिया मतलब कि protein को अलग कर लिया RNA को अलग कर लिया अब सिर्फ protein कोई activity प्रदर्शित नहीं करेगा क्योंकि सिर्फ protein जो है वो एक crystal के रूप में मिल गया दूसरा जो है RNA जब RNA को इस A strain से अलग कर लिया गया तब भी इसमें कोई activity नहीं था मतलब इसमें वाइरस जैसा कोई property नहीं था लेकिन फिर से क्या किया? किया था इन दोनों को फिर से एक में मिला दिया दोनों को integrate कर दिया और ऐसा करने से क्या हुआ कि फिर से TM भी मिल गया मतलब TMB कि A strain को protein और RNA को अलग किया और फिर दोनों को मिला या तो फिर से हमें क्या मिला? फिर से हमें TMB मिल गया और इसका जो प्रोपर्टी था इसका जो गुन था टीमबी का वो एस्ट्रेंज जैसा था कैसा था एस्ट्रेंज जैसा मतलब क्या है कि जिसका हम प्रोटीन लेंगे जिसका आरेने लेंगे उन दोनों को मिलाएंगे दोनों A से ही लिया गया था फिर दोनों को मिलाया तो A अश्ट्रेन ही प्राप्त हुआ लाश्ट्रू यह हुआ प्रयोग का पहला चरन अब दूसरा चरन क्या कहता है दूसरे चरन में क्या किया कि अश्ट्रेन B को लिया B को भी क्या किया इसके protein वाले हिस्से को अलग कर लिया और RNA वाले हिस्से को अलग कर लिया और फिर दोनों को आपस में इंटिग्रेट कर दिया दोनों को फिर से जोड़ दिया जब B वाले TMB के प्रोटीन और RNA को अलग किया तो ना तो प्रोटीन कोई activity प्रदर्शित कर रहा था और ना ही RNA कोई activity प्रदर्शित कर रहा था लेकिन जब दोनों को फिर से आपस में integrate कर दिया गया तो हमें क्या मिलता है TMB मिलता है अब यहां देखने वाली बात है कि यह जो TMB मिला इसमें कौन सी property है तो यह B गुनवाला था मतलब B strain इसमें था यह ध्यान देने वाली बात है मतलब प्रोटीन भी B का था RNA भी B strain का था TMB का था और दोनों को मिलाया तो B strain ही प्राप्त हुआ यहां तक तो सब कुछ ठीक है अब क्या किया इन दोनों प्रियोग को करने के बाद एक तीसरा प्रियोग भी किया अच्छा अब तीसरा प्रियोग क्या किया कि दोनों को हैब्रिड बनाया हैब्रिड मतलब समझते हैं कि प्रोटीन B का लिया RNA A का लिया क्या किया अश्टेप क्या है तीसरा क्या किया सबसे पहले तु लिया अश्ट्रेन ए और क्या लिया अश्ट्रेन बी ये दोनों को ले लिया और इन दोनों को प्रोटीन और आरेने में अलग-अलग कर दिया मतलब अश्ट्रेन ए का क्या लिया प्रोटीन लिया और अश्ट्रेन ए का अलग जो दूसरा हिस्सा किया वो क्या मिला अरेन A मिल गया इसी प्रकार से अस्ट्रेन B को भी क्या किया दोनों हिस्से को अलग कर दिया मतलब अस्ट्रेन B में क्या हुआ प्रोटीन को लिया अलग कर दिया और RNA को भी अलग कर दिया यहां क्या किया कि A को दो अलग अलग भाग में बाटा मतलब प्रोटीन और RNA में और अस्ट्रेन B को भी प्रोटीन और RNA में बाट दिया यहां क्या किया पहले वाले एक्सपेरिमेंट और दूसरे वाले एक्सपेरिमेंट में क्या किया कि दोनों एक ही जगा से प्रोटीन और आरेने को ले करके इंटीग्रेट किया था इसमें हाइब्रिड किया हाइब्रिड कैसे किया इसका प्रोटीन लिया और आरेने इसका नहीं लिया आरेने इसका ले लिया ये ध्यान देने वाली बात है मतलब A का प्रोटीन लिया B का B का RNA ले लिया तो यहां हमें क्या मिलेगा TMB फिर से मिल जाएगा और दूसरे में इधर से एक्स्पेरिमेंट जो किया इसको हैब्रिड कर दिया मतलब इसमें क्या किया RNA A से लिया और प्रोटीन B से लिया तो फिर हमें क्या मिल जाएगा TMB मिल गया अब इस TMB का गुन कैसा होगा यह जो दो नए TMB हमें मिले हैं यह क्या है hybrid TMB होगा यह जो वाइरस है यह वाला और यह वाला यह क्या है hybrid है संकर है यहाँ पर इसका गुन कैसा मिलेगा तो जिसका RNA लिया जाता था उसी का property मैच करता था मतलब कि ये जो हमें मिला है TMB इसमें B का RNA आया है यहां से आप देख सकते हैं कि B का RNA यहां से गया है तो इसका जो property था ये कैसा था? अश्ट्रेन B जैसा था ठीक है? और इसका जो property था वो अश्ट्रेन A जैसा था मतलब जिसका RNA लिया गया उसका गुन मिल रहा था जिसका protein लिया उसका गुन नहीं मिल रहा था मतलब ये प्रियोग क्या बताता है? कि protein किसी का भी हो उससे कोई फरक नहीं पड़ता है RNA जिसका होगा उसी का गुन होगा इसका मतलब होता है कि जेनेटिक मैटेरियल के रूप में आरेने काम कर रहा है और यह बहुत आसान सा एक्सपेर्मिंट है जिसको फ्रैंकल, कॉनरेट और सिंगर ने किया था यहाँ पर मैं बता दूँ कि अस्ट्रेन A और अस्ट्रेन B का भी अस्पेस्फिक नाम होता है ठीक है तो यहाँ जो प्रयोग है वो अस्ट्रेन A और अस्ट्रेन B करके आपको समझाया गया है लेकिन अस्ट्रेन A का भी अस्पेस्फिक नाम है तो इस प्रयोग से आपको पता जला कि जिसमें DNA नहीं होंगे जिस वाइरस में DNA नहीं होंगे उसमें RNA ही जनेटिक मेटेरियल के रूप में काम करेगा तो मुझे लगता है यह आपको समझ में आ गया होगा युत टीमबी के बारे में आपको पता होगा अगर फ्रon पता है तो बताये क्या होता है अब चैट बोक्स अब के लिए Uhr Durl करिए नहीं के बिल्कुल ओंडर में आप वहां नंसर करी सकते हैं कि टीम अब कफॉल फरम क्या होता है यहां पर मैंने बताया कि B को लिया था और B को प्रोटीन और RNA को अलग करके फिर से जोड़ा तो B का TM भी मिला और यहां पर मैंने बताया फॉस्ट एस्टेप का एक्सपेर्मेंट जिसमें एक प्रोटीन अलग किया और फिर दोनों को मिलाया तो एस्टेंड का ही TM भी मिला और सबसे पहला स्लाइड तो क्लास को आफ किया जाता है मिलेंगे फिर हाँ एक चीज और रह गया था मैंने आज एक कोश्टन भी आपसे किया था कि बैटेशन और पनिट आपके साथ मैंने एक कोश्चन सेर किया था कि बैटेशन और पनिट ने एक प्रियोग किया था जो मिंडल के स्वतंत्र अप व्युहन के नियम को फॉलो नहीं करता है और उस प्रियोग के लिए जो पौधे को लिया गया था या जिस पौधे पर प्रयोग किया गया था मैंने उसका नाम पूछा था उसका नाम था स्वीट पी है ना इसको मीठे मटर कहा जाता है और इसका नाम था scientific name भी आप बता सकते थे जिसका नाम था लैथायरस ओडोरेटरस कि मीठे मटर था ना इसका नाम क्या था मीठे मटर लैथायरस ओडोरेटरस तो आप इसको फिर से देख लेजिएगा अपने बुक में सेम यही नाम है आप भूल रहे हैं कि एक निए एंसर की दिया है लेकिन एंसर सही है नहीं कोई बात नहीं है आप मैं फिर से मैं पॉर्ड एक कोश्चन आप से आपके सामने रखा करूंगा आप उसका एंसर कोमेंट बॉक्स में उसी वीडियो के दे दिया किजीई आ है मैं लास्ट तक देख लूँगा कितने लोग तो ड Directly आप उसी सकते है जैसे भी पूछना होगा पोच्छ सकते हैं ठीक है तो प्लास को आफ करते हैं थैंक यू सो मुच तो आल अफ यू